नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very good evening to all of you people. This is your master teacher Harsh Prem, जो कि आज बात करने आए हैं एक ऐसे मुद्दे पे जिसको जिस जिस मुद्दे पे हर इंसान को बात करनी है, हर इंसान जानना चाहता है कि भैया इस पे क्लैरिटी दे दो, मेरी लाइफ सॉर्टेड हो जाएगी। और बॉस, मैं तुम्हारी बात समझता हूं, तुम जानते हो अपने harsh sir को कि ये harsh sir हमेशा बातें वही कहते हैं जो लॉजिकल हो, टू the point हो और फीलिंग वाली बात नहीं कहते हैं। अगर उसमें मेरिट है तो बताऊंगा। तो मैं उस मेरिट के हिसाब से, लॉजिक के हिसाब से, रिसर्च के हिसाब से मेरे को क्या लगता है कि अप्रैल अटेम्प्ट इजी आएगा या आ, मतलब अप्रैल अटेम्प्ट में चार अप्रैल इजी होगा या पांच अप्रैल इजी होगा या टफ होगा या क्या होगा, ये आज इसी पे बात करने वाला हूं और पूरी तरह से लॉजिकल बात बताऊंगा कि भैया मेरे को क्यों लगता है कि ऐसा होगा। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं वीडियो का बिना विलंब के। लेकिन शुरुआत करने के पहले सबसे पहले एक बात बताऊंगा। एक बात बोलो, मैं इस वीडियो को बना रहा हूं, तुम इस वीडियो को देखने आए हो। देखने तुम सिर्फ इसलिए आए हो क्योंकि तुमने ये वाला थंबनेल देखा। अब थंबनेल देखा, लेकिन जब तुम थंबनेल देखा तुम इसको देख आ, अंदर से जिज्ञासा उठी कि अरे यार चार अप्रैल मेरा है, पांच अप्रैल मेरा है। एक बार वैसे चैट बॉक्स में लिख के बताओ, कुछ बच्चा बोल रहा है छह अप्रैल, छह अप्रैल सबसे ज्यादा दिख रहा है, नौ अप्रैल, पांच अप्रैल। <clears throat> तो तुम्हारे अंदर ये जिज्ञासा उठी कि यार चलो चल के देखते हैं हमारा पेपर कब आएगा। लेकिन एक फैक्ट के तौर पे एक सच्चाई बता रहा हूं जो धक्क से लगेगी। सच्चाई यह है कि तुम्हारा पेपर जिस भी डेट में हो रहा है, पेपर तो हो रहा होगा, ऐसा तो नहीं होगा आसान हो चाहे कठिन, बट होगा पेपर। और आसान हो चाहे कठिन, उस पेपर को निकालने के लिए तुम्हें चाहिए होंगे सवाल, क्योंकि वही वही सवाल तो आएंगे, वही सवाल तुमको बनाने हैं। तो तुम्हें चाहिए होगा कि वो सवाल तुमसे बन जाए, चाहे आसान हो चाहे मुश्किल। ऐसा ही है ना? तो यार देखो, मैं ये जो बातें कह रहा हूं ये बातें तुमको बहुत अच्छी लगेंगी, हो सकता है कुछ को बुरी लगे, तुम्हारे दिल को सुकून देने के लिए है। पर मैं भी जानता हूं, तुम भी जानते हो, इन बातों से जेडब्ल्यू के परफॉर्मेंस पे कोई घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। तुम्हारा परफॉर्मेंस तो तुम्हारी काबिलियत पे ही डिपेंड करता है और तुम्हारी काबिलियत तुम्हारे हाथों में, तुम्हारे मेहनत में बसती है। और इसीलिए चूंकि बतौर मास्टर मैं ही ये सेशन बना रहा हूं, लेकिन मास्टर होने के नाते ये बात भी जानता हूं कि इस सेशन का पढ़ाई लिखाई से कोई लेना देना नहीं है, और इसीलिए तुम्हारी पढ़ाई ना रुक जाए, इन दुनियादारी की बातों में, अपने दिल को सुकून देने की बातों में तुम कहीं पढ़ाई ना भूल जाओ। इसके लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बहुत ही बढ़िया खजाना डाला है, और वो खजाना ये है, ऐसे ढाई सौ सवाल मैंने चुन के निकाले हैं जो मेरे को ऐसा लगता है कि अभी अप्रैल अटेम्प्ट में आने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं, सबसे ज्यादा चांसेस। उन ढाई सौ सवालों को मैं हर बच्चे को गारंटी से कह रहा हूं कि बेटा ये ढाई सौ सवाल बना जा, तेरे कुछ ना कुछ तो लड़ेंगे ही, पक्की बात है। और अगर तरीके से बना गए, अगर तुम दिमाग वाले इंसान हुए, इन ढाई सौ सवालों में सारे सवालों का पैटर्न पकड़े, सवाल नहीं याद किए, तुमने पैटर्न समझा कि अच्छा एस टाइप का पैटर्न harsh sir ने बोला है, ऐसे पैटर्न का एग्जाम में सवाल आ सकता है, तो हो सकता है तुम इस ढाई सौ सवाल की मदद से, बहुत ज्यादा मुमकिन है कि तुम इस ढाई सौ सवाल की मदद से ढाई सौ नंबर ले आओ, सच बता रहा हूं। और इन इन दो सौ चालीस क्वेश्चंस में मैंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों के सवाल डाले हैं, तीनों के सवाल डाले और इसीलिए इसका नाम दिया है श्योर शॉट। मेरे को ऐसा लगता है अधिकांश चांसेस हैं कि ये सवाल आएंगे। तो बेटा मैं अभी बातें शुरू करने जा रहा हूं इसके बारे में, लेकिन सबसे पहला काम आपको यही करना है, इसको डाउनलोड कीजिए और ये वीडियो जैसे ही खत्म होगा, ये वीडियो खत्म होते ही इसकी इस वीडियो की कहानी खत्म हो जानी चाहिए। ये वीडियो खत्म होते ही इसका सोच रुक जाना चाहिए और इसके बाद तुम कुछ नहीं सोचोगे, तुम्हारा एक ही काम है, ये दो सौ चालीस सवाल सॉल्व करोगे। अगर ये प्रॉमिस करते हो तो आगे बढ़ूंगा, नहीं तो मैं छोड़ दूंगा वीडियो, क्योंकि मुझे भी पता है इस वीडियो से तुम्हारे दिल को सुकून मिलेगी, तुम जानना चाहते हो, पर इसके चक्कर में अगर तुम्हारा पढ़ाई खत्म हो रहा है, खराब हो रहा है, तो मैं वीडियो नहीं बनाना चाहूंगा। क्या मैं सारे लोग से ये प्रॉमिस ले सकता हूं कि हाँ सर, ये वीडियो जैसे ही खत्म होगा, ये वीडियो खत्म, इसकी बात खत्म, हम इसके बाद इसके बारे में ना कुछ सोचेंगे ना आगे कुछ देखेंगे, हम सीधा बैठेंगे अपने पढ़ाई पे। क्या हर बच्चा इस बात को प्रॉमिस दे रहा है कि हाँ तुम बैठोगे दो सौ चालीस सवाल? सारे लोग अग्री कर रहे हो यस और नो, तभी आगे बढ़ूंगा, नहीं तो मेरे को बढ़ना ही नहीं है, मैं छोड़ दूंगा, वीडियो खत्म करेंगे। डन। देखो, किया हुआ वादा तोड़ना नहीं, तुमने खुद से ये वादा किया है, किया हुआ वादा तोड़ना नहीं, नहीं तोड़ोगे पक्का? तो तुमको, और याद रखना तुमने वादा किया है, तुम और किसी के लिए नहीं निभाओगे, मेरे लिए नहीं निभाओगे, अपने लिए इस वादे को निभाना कि ये दो सौ चालीस सवाल लगाना, हर हाल में लगाना, ठीक है? ये वीडियो खत्म होते ही चलो शुरू करते हैं। पहला, शुरुआत यहां से होती है कि साल दो हज़ार चौबीस बहुत ही अलग साल रहा है। ये साल उन बच्चों का भी साल रहा है, पता नहीं कुछ कारणों से, किस्मत कह लो, ऐसा कह लो, ये बैच ऐसा हो गया है जिसपे अधिकांश एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं। साल दो हज़ार बाईस में इस बच्चे के साथ सबसे पहला एक्सपेरिमेंट किया गया था, जब इस बैच को कोविड बैच कह दिया गया था, और कोविड बैच कहते ही इन बच्चों के टेंथ के एग्जामिनेशन से स्क्रैप कर दिए गए थे और इन बच्चों को एवरेज मार्किंग में डाल दिया गया था। यह सबसे पहला चोट हुआ इन बच्चों के साथ। इन बच्चों के साथ दूसरा चोट यह भी हुआ था, ये साल दो हज़ार इक्कीस में <clears throat> से लेकर दो हज़ार बाईस तक स्कूल ही नहीं जा पाए, बेचारे सीनियर होने का फीलिंग ही नहीं ले पाए, और कोविड कोविड के चक्कर में इनके साथ ये दूसरा झोल हो गया। तीसरा झोल इन बच्चों के साथ ये हुआ <clears throat> कि साल दो हज़ार चौबीस में इन बच्चों को जेडब्ल्यू देना था, लेकिन दो हज़ार चौबीस में जेडब्ल्यू देने के ठीक पहले साल दो हज़ार तेईस में साल दो हज़ार तेईस में एन टी ए ने यह बोला कि भाई मैंडेटरी है कि हर बच्चे को पचहत्तर परसेंट लाना मैंडेटरी है, अगर नहीं लाते हो तो हम आपको एन आई टी आई आई टी नहीं देंगे। ये इन बच्चों के साथ तीसरा झोल हुआ। और चौथा फाइनल झोल इन बच्चों के साथ यह हुआ कि एन टी ए ने बोला साल दो हज़ार तेईस में अपना एक नोटिफिकेशन निकाल के एकदम नवंबर दिसंबर के टाइम पे कि भैया ऐसी बात है कि हम आपका सिलेबस रिड्यूस कर रहे हैं, और इन बच्चों को लॉलीपॉप पकड़ाया कि हम आपके टेंशन को और प्रेशर को समझते हैं, हम आपका सिलेबस रिड्यूस करा रहे हैं और हम आपका रिड्यूस सिलेबस पूछेंगे। ये बच्चों को लॉलीपॉप दिया गया, बच्चे बड़े खुश हुए, लेकिन इनकी आशाओं के विपरीत साल दो हज़ार चौबीस में इन बच्चों से फुल सिलेबस पे सवाल पूछ लिए गए। इनको बोला गया था कि सिलेबस रिड्यूस पे पूछा जाएगा, लेकिन पूछ लिया गया फुल सिलेबस पे। ये बेचारा बच्चा साल दो हज़ार बाईस से थपेड़े खा रहा है और अभी भी खा रहा है, इसके हालात ऐसे ही हैं। फुल सिलेबस भी इससे पूछा गया। अब अब तो गिनती भी खत्म हो गई है, शायद पांचवा या छठा बार इसके साथ ऐसा हो रहा है। अब पांचवा छठा बार जो भी हुआ, इसके बाद एक बार और कुछ इस, इस बच्चे के साथ होता है। और इस बार क्या होता है, इस बार यह होता है कि इस बच्चे का एग्जामिनेशन होता है दो हज़ार चौबीस में जनवरी अटेम्प्ट, और पहला पेपर आता है सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन। और सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन में बच्चों को महसूस तो नहीं हुआ कि पेपर बहुत ज्यादा आसान था, लेकिन उसके नंबर्स जब आए तब सबने बोला कि यार पेपर लगता है बहुत ज्यादा आसान था। और इतना आसान था, इतना आसान था कि जो निन्यानवे परसेंटाइल कहीं दो सौ नंबर के आसपास पे मैक्सिमम जाता था, मैक्सिमम दो सौ पे निन्यानवे परसेंटाइल जाता था, वो निन्यानवे परसेंटाइल अचानक से अचानक से बढ़कर दो सौ छप्पन मार्क्स पे चला गया। इतना बड़ा जंप तो कभी किसी ने देखा ही नहीं। तो ये बच्चा चिल्लाया, ये बच्चा दौड़ा, गुहार लगाई, हंगामा किया, सोशल मीडिया पे बवाल किया, बोला जस्टिस चाहिए हमें, हमको जेई में जस्टिस चाहिए, क्योंकि जेडब्ल्यू वालों ने क्या कहा, भाई जाहिर सी बात है जेडब्ल्यू वाले यही कहेंगे कि भैया पेपर आसान था या इसीलिए हो गया। लेकिन बच्चा बोला कि नहीं, ये इसीलिए हुआ क्योंकि आपने अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन किया, सारे अच्छे चतुर बच्चे को, तेज बच्चों को आपने उठा के जनवरी शिफ्ट वन में डाल दिया, सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन में। लेकिन जेडब्ल्यू भी जेडब्ल्यू है, एन टी ए बोला हम तो एन टी ए है बाबा, तुम हम हमारे हमारे जैसा तो हमसे लड़ोगे हैं। तो <clears throat> इसके बाद जेडब्ल्यू ने बजाबते अपने ट्विटर हैंडल पे इसका क्लैरिफिकेशन जारी किया और नेशनल न्यूज़पेपर में एक बड़ा सा पूरा आर्टिकल जारी किया, पूरा का पूरा डेटा दिखाया और और, और पूरा का पूरा ये आर्टिकल दिखाया। इसमें इन्होंने कहा कि देख लीजिए सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन, शिफ्ट टू, उनतीस जनवरी सारे में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ऑलमोस्ट बराबर हैं, मेल बराबर हैं, ऑलमोस्ट फीमेल बराबर हैं, नंबर ऑफ टोटल बच्चे कितने परसेंटेज अपीयर हुए, कितनों का निन्यानवे से हंड्रेड परसेंटाइल आया, मतलब पूरा डेटा दे दिया। इतना डेटा दे दिया कि यार कोई इंसान बेचारा गलत बोलने के पहले भी दस बार सोचे। अब यार ये पूरी लड़ाई में नुकसान सिर्फ एक ही आदमी का हो रहा था और वो इंसान था बच्चा।
इस पूरी लड़ाई में सिर्फ एक बच्चा ही था जो पिस रहा था, जो बार बार अपने हक के लिए लड़ रहा था, गुहार लगा रहा था, लेकिन सुनवाई कहीं कुछ हुई नहीं। अब बतौर मास्टर मैं इस चीज को पॉलिटिकल कर सकता हूं, पॉलिटिसाइज कर सकता हूं और बोल सकता हूं तुम्हारे साथ गलत हुआ, लेकिन मुझे पता है ये बोलने से तुम्हें अच्छा तो बहुत महसूस होगा, लेकिन भला नहीं होगा तुम्हारा। तुम्हारा भला तो ये बोलने पर होगा कि बेटा जो भी हुआ हुआ सबके साथ हुआ, हो सकता है तुम्हारे साथ भी हुआ हो, लेकिन इस पे तुम कुछ कर नहीं सकते हो, ये है सच्चाई। तो अब हम इस पे सोचना बंद करें और भरोसा करें कि, या फिर भरोसा नहीं भी कर पाए तो मान लें कि भैया N T A is that final authority which is going to take the test, और मुझे इन्हीं परिस्थितियों में ऊपर उठना है। हमारा काम लड़ना नहीं है, हमारा काम किसी को गलत साबित नहीं करना है, हमें आगे बढ़ना है, हमारा बस यही काम है। तो अब हमारा लक्ष्य क्या है? तो हमारा लक्ष्य है आगे बढ़ना। और वैसे मैंने खुद भी कुछ कुछ चीजें की, जैसे मैंने अपने चैनल पे आज ही तीन घंटे पहले एक कम्युनिटी पोस्ट डाला, करीबन छब्बीस हजार बच्चों ने वोट किया। मैंने पूछा कब है तुम्हारा जेईई एग्जाम। अब देखो आश्चर्यजनक तरीके से चार अप्रैल पे सबसे ज्यादा वोट दिखे। मेरे को फिर से थोड़ा सा डाउट हुआ, मैं सोचा लगता है इस बार फिर से ऐसा गड़बड़ होगा क्या कि चार अप्रैल वाले डेट के दिन अधिकांश बच्चों का पेपर, क्योंकि जब सबसे ज्यादा बच्चे उसी दिन हैं तो इसका मतलब जाहिर सी बात है सबसे मेजोरिटी तेज बच्चा उसी दिन चला जाएगा और चार अप्रैल टफ हो जाएगा। तो मैंने सोचा नहीं, रुको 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 हर्ष, इमोशन में नहीं बहना है, आगे बढ़ना है और थोड़ा और समझना है। तो मैंने देखा चार अप्रैल मेरे पे सबसे ज्यादा है, पांच छह सात आठ नौ बाकी सब तो सब बराबर है। मैंने दूसरे चैनलों को उठाया, नाम नहीं ले सकता हूं लेकिन आप भी समझ रहे हैं जेडब्ल्यू के सेगमेंट में बहुत सारे और चैनल भी चल रहे हैं। मैंने दूसरे चैनल पे उठाया तो मेरे को दिखा अच्छा मोटा मोटी थोड़ी बराबर है। फिर नीचे आया तो देखा थोड़ा बराबर है, थोड़ा बहुत ज्यादा दिख रहा है चार अप्रैल के अंदर, बट मोटा मोटी बराबर है। तो अब इससे मैं ये तो आकलन नहीं लगा सकता कि चार अप्रैल का जो पेपर है उसमें सबसे ज्यादा बच्चे बैठे हैं और इसीलिए उस दिन वो टफ आएगा। ये एक थॉट है लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है, ठीक है। अच्छा, तो फिर मैंने और एनालिसिस किया और थोड़ा आगे बढ़ा। अब और आगे बढ़ा तो मेरे को एक बात समझ में आई कि भैया एन टी ए का मैंने पूरा डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट निकाला और एन टी ए हर जगह डॉक्यूमेंट में ये कह रहा है कि भैया आप भरोसा कीजिए हमारे प्रोसेस पे, हम आपको नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस के थ्रू परसेंटाइल स्कोर देते हैं, तो आपका लेवल आप हो रहा है, आप भरोसा कीजिए और आगे बढ़िए और टेस्ट दीजिए। मैंने बोला ठीक है, मैंने इसको लगाया। मैंने बोला अब आ और आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं सोचने बैठा कि अगर मेरा पेपर टफ आएगा या आसान, तो पहले तो ये तुम बताओ तुमको क्या चाहिए। तुमको तुम चाहते हो कि तुम्हारा पेपर इजी आए या तुम चाहते हो कि तुम्हारा पेपर टफ आए? जरा चैट बॉक्स में मैं लिख के लिख के बताओ, मैं जानना चाहता हूं कि भैया तुम्हारा थॉट प्रोसेस क्या है। तुम इजी चाहते हो, टफ चाहते हो, क्या चाहते हो, पेपर कैसा चाहते हो, जल्दी। <clears throat> अच्छा, मैं मैं चैट बॉक्स देख पा रहा हूं, लैग आ रहा है, मैं लैग को तुरंत खत्म करता हूं तुरंत।
हाँ भाई, तो सारे बच्चे चैट बॉक्स में लिख रहे हैं कि उनको उनका पेपर टफ चाहिए, सारे बच्चे लिख रहे हैं। मैं बेहद खुश हूं इस बात से कि आज के डेट में बच्चा इतना चतुर और इतना दिमाग वाला तो हो गया है कि कोई भी बच्चा चैट बॉक्स में यह नहीं लिख रहा है कि पेपर उसको आसान चाहिए। बहुत बढ़िया बात है, बहुत ही अच्छी बात है, यह बहुत सही है, क्योंकि अगर आपका पेपर इजी आता है तो वो सबसे बड़ा दोधारी तलवार है और दोनों तलवारों से आप पे वार होगा, क्योंकि पेपर इजी आएगा तो आपको बनाने में मजा आएगा और आपका कॉन्फिडेंस सुपर हाई होगा और वो ओवर कॉन्फिडेंस में बदल जाएगा। तो इजी आएगा तो परसेंटाइल नीचे जाएगा और इजी आया है तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कितने नंबर लाने हैं, क्योंकि इजी वाले में मार्क्स बहुत ऊपर भाग जाता है। ठीक है, तो टफ आना चाहिए पेपर, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब देखते हैं रियलिटी। तो मैंने क्या किया, मैंने थोड़े से मार्क्स की एनालिसिस किए। <clears throat> मेरे को दिखा साल दो हज़ार तेईस में निन्यानवे परसेंटाइल तक के लिए मैक्सिमम दो सौ नंबर चाहिए था, एक सौ नब्बे नंबर पे भी आता था, इनफैक्ट मिनिमम एक सौ इकसठ नंबर पे आ गया था निन्यानवे परसेंटाइल। निन्यानवे परसेंटाइल वो जगह है जहां पे बच्चा पहुंचने के बाद एन I T भी पक्का है उसका और कंप्यूटर साइंस भी पक्का है उसका, कोई डाउट ही नहीं है उसको। तो मैंने देखा यार निन्यानवे परसेंटाइल पहुंचने के लिए एक सौ साठ नंबर तक बहुत बढ़िया है अगर टफ पेपर आया, और अगर आसान भी आया तो दो सौ नंबर। इसलिए मैं बच्चों को नारा देता था भैया एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे का टारगेट कर लो, एक सौ नब्बे में तो तुम एन I T C S E घुस ही जाओगे। लेकिन साल दो हज़ार चौबीस ने सारी चीजों पे पानी फेर दिया, उसने हाईएस्ट मार्क्स कर दिया दो सौ तीस। कितना? दो सौ तीस। भैया दो सौ तीस के नंबर से कम पे, दो सौ तीस नंबर से कम पे बच्चों का निन्यानवे परसेंटाइल नहीं आया इजीएस्ट वाले शिफ्ट में। और ये इजीएस्ट वाला शिफ्ट था कौन? वही अपराधी शिफ्ट, वही अपराधी शिफ्ट जो था सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन। तो सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन वो अपराधी शिफ्ट था जिसको सबसे आसान शिफ्ट कहा जा रहा है, और दो सौ तीस नंबर पे निन्यानवे परसेंटाइल गया। मतलब एक बात तो पक्की है कि हाँ भाई तुम जो बोल रहे हो बिल्कुल सही है, इजी तो नहीं आना चाहिए पेपर। लेकिन अच्छी बात यह है कि जनवरी में पेपर जब टफ आया तो इतना टफ आया कि एक सौ छप्पन नंबर और कम हो गया, एक सौ इकसठ से पांच नंबर और कम हो गया, एक सौ छप्पन नंबर पे ही निन्यानवे परसेंटाइल मिला। मतलब एक बात ठीक है कि अगर टफ आ रहा है तो इतना टफ आ रहा है कि भाई आपको कम नंबर पे अच्छे परसेंटाइल मिल जा रहे हैं, मतलब आसान तो नहीं आना चाहिए। ठीक है, ये हम और तुम दोनों समझ रहे हैं। अब देखते हैं थोड़ी सी रियलिटी। तो मैंने क्या किया, <clears throat> safe score निकालने के लिए मैंने सेफ स्कोर निकाल, ये सेफ स्कोर मैं बाद में बताता हूं, मैं पहले यहां आया यहां आया तो मैंने देखा जनवरी दो हज़ार तेईस, अप्रैल दो हज़ार तेईस और जनवरी दो हज़ार चौबीस। और इनफैक्ट इसके पहले मैं यहां पे डेटा दिखा नहीं पा रहा हूं, बट इसके पहले मैंने दो हज़ार बाईस भी एनालाइज किया। ठीक है, तो मेरे को क्या दिखा, difficulty level medium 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 easy medium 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 difficult medium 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 easy easy. तो इजी की संख्या एक, <clears throat> दो और तीन, तीन इजी पेपर थे, डिफिकल्ट का पेपर सिर्फ एक था और बाकी सारे मीडियम थे, और उसी के हिसाब से मार्क्स भी आए हैं, मोटा मोटी उसी के हिसाब से आए बिल्कुल। फिर मैंने देखा April attempt, medium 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 easy एक, medium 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 difficult difficult दो, मीडियम इजी। तो इजी आए दो, डिफिकल्ट आया दो, ठीक है, ये भी बढ़िया। अब मैं आता हूं जनवरी, जनवरी दो हज़ार चौबीस देखो जरा, वेरी इजी, इसी यही वो कुख्यात अपराधी है जिसकी वजह से दो सौ पैंतीस नंबर पे निन्यानवे परसेंटाइल आया। Very easy, easy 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 easy, difficult difficult medium. मतलब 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 इन्होंने अचानक से सारे के सारे मीडियम को रिप्लेस कर दिया, किससे? इजी से। भाई इन्होंने सारे के सारे मीडियम को रिप्लेस कर दिया इजी से। अरे भाई, अब मेरे को <clears throat> एक बात नहीं समझ में आई कि इन्होंने ऐसा किया क्यों। तो फिर मैं मैं वापस से सोचना शुरू किया, अपने पुराने सारे तथ्यों को उठाया, तो मेरे को एक तथ्य तुरंत दिखा, भैया बहुत प्रेशर है सरकार के ऊपर कि भैया सुसाइड रोको, सुसाइड रोको, बहुत प्रेशर है, नहीं होना चाहिए, बच्चा गलत कदम नहीं उठाना चाहिए, उसका उसका जिंदगी आसान करो, उसका सिलेबस आसान करो। मैं बोला अबे तुम आसान कर रहे हो कि जीवन उसका नर्क बना रहे हो? तुमने सारे पेपर आसान कर दिए, अब उतने ही मार्क्स में जो बेचारा वो पहले से माइंडसेट में लेके चल रहा था, उतने ही मार्क्स में उसकी जीवन की ऐसी तैसी हो गई, नैया डूब गई भाई। इन इन जगहों पे निन्यानवे परसेंटाइल के लिए देखो ना, हर रोज हर रोज ऑलमोस्ट दो सौ से ऊपर जा रहा है। इतने पे पुराने जगहों पे देखो ना क्या क्या हालत थी, निन्यानवे परसेंटाइल कितने पे आ रहा है, ऑलमोस्ट बीस तीस नंबर हर जगह जंप मार गया। तो मैंने बोला यार ये क्या कर दिया इन्होंने। तो अब मैंने <clears throat> फिर जब मैं सोचा तो मैं देखा यार दो ही कारण हो सकते हैं ये ये करने के पीछे। पहला तो भाई ये लोग सोच रहे हैं बच्चा का जीवन आसान कर रहे हैं, जबकि वो बच्चे के जीवन में ऐसा कोलाहल मचा दिए हैं कि बच्चा त्राही त्राही कर रहा है। बट हो सकता है इंटेंशन अच्छा हो, हो गया गलत काम। <clears throat> तो अब ये या तो ये कारण होगा या तो दूसरा कारण ये होगा कि गलती से हो गया हो। अब ये दूसरा कारण मानना थोड़ा कठिन है क्योंकि गलती से हो गया हो वो भी एन टी ए से, इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन जो पच्चीस तीस लाख बच्चों का एग्जाम लेता है, वो गलती से पेपर आसान कर दिया, ऐसा नहीं लगता। और अगर किया भी होता तो एक किया होता ना भाई, सारे आसान थोड़ी हो जाते। तो मेरे को लगा अच्छा नहीं, ये गलती से नहीं हुआ है, ये सोची समझी साजिश है, साजिश बोलो या थॉट बोलो, जो भी कह लो। तो फिर मैंने सोचा अब अगला क्या होगा। फिर यही बात आती है कि अप्रैल अटेम्प्ट में क्या होने वाला है। अब मैं कुछ बताऊं इसके पहले मैं तुमसे जानना चाहता हूं, तुम मेरे को लिख के बताओ क्या लग रहा है अप्रैल अटेम्प्ट में ये कंटिन्यू होगा? तो यस लिखो कि सर ये कंटिन्यू होगा। तुमको लगता है नहीं सर, इनको समझ में आया होगा कि इन्होंने गलत कर दिया या बच्चों की तरफ से बहुत बवाल हुआ है, तो ये क्या करेंगे ना, अपने वापस से पैटर्न, पुराने पैटर्न पे लौट, लौटेंगे, एंड हेंस हमें नहीं लगता कि ये वापस से ऐसा ही करेंगे, तो नो लिख के बताओ। तो <clears throat> no लिख रहा है मेजॉरिटी बच्चा। बच्चा बहुत प्यारा होता है, बच्चा बहुत मासूम भी होता है। मेजॉरिटी बच्चा यहां नो लिख रहा है, कई सारे यस भी लिख रहे हैं।
अब देखो यहां पर मैं सोचता क्या हूं वो बता सकता हूं, लेकिन होगा क्या या मुझे भी नहीं पता, क्योंकि जहां तुम बैठे हो वहीं हम बैठे हैं ना, हमारे चाचा काम करते हैं एन टी ए में, ना तुम्हारे चाचा काम कर रहे होंगे एन टी ए में। तो अब बच्चा लिख रहा है नो, ठीक है, कुछ बच्चा लिख रहा है नो आइडिया, ठीक है, कुछ बच्चा लिख रहा है नो। तो नो का मतलब ये कि बच्चे को लगता है कि नहीं सर अब ये अप्रैल अटेम्प्ट में वापस से इजी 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 नहीं देंगे और ये अब मीडियम की तरफ वापस जाएंगे। <clears throat> अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं प्रोसेस होता क्या है। तो प्रोसेस ये होता है बॉस कि एन टी ए या कोई भी एग्जामिनेशन जब एग्जामिनेशन का डेट रिलीज करता है तो रिलीज करने के ठीक बाद या उसके थोड़ा पहले ही, खासकर ये जे डबल ई जैसे एग्जामिनेशन जो पहले से प्लान्ड होते हैं कि हर साल होना है, तो ये लोग अपने पेपर बहुत पहले बना लेते हैं, ठीक है। तो इन्होंने अपने पेपर में जो भी क्वेश्चंस आएंगे ये बहुत पहले ही डिसाइड कर लिया होगा, ओइंग टू the reason कि भैया ये इस टाइम पे होना ही है। अब जब ये क्वेश्चन डिसाइड कर रहे होंगे, जाहिर सी बात है तभी इन्होंने ये सोचा होगा कि भैया क्वेश्चन तो हमारे डिसाइडेड हैं, तो जब हमारे क्वेश्चन डिसाइडेड हैं तो वो क्वेश्चन इन्होंने पहले ही सोचा होगा कि हमको इजी देना है <clears throat> ताकि ये बच्चों का the so called जीवन आसान बना सके, ऐसा ही होगा। तो अगर इन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट का डिसाइड कर लिया पहले और वो पेपर बहुत आसान दिया, अब इस फर्स्ट अटेम्प्ट में बवाल बहुत हो गया, बहुत बवाल हुआ, सारे तरफ सारा बच्चा बवाल किया, इनको समझ में आया होगा कि भैया हमसे कुछ लगता है गड़बड़ हो गया। लेकिन एक बात बताओ, क्या ये मुमकिन है कि इतने बड़े लेवल का जो एग्जामिनेशन है जिसमें कुल मिलाकर दस शिफ्ट होते हैं, कितने? दस शिफ्ट, हर शिफ्ट में तीस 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 नब्बे पेपर, नब्बे सवाल आ, आते हैं, नब्बे इंटू दस नौ सौ सवाल तुरंत तुरंत बीते एक दो महीनों में चेंज कर पाना, और सिर्फ चेंज नहीं, उन सवालों को वापस से नया बनाना, उनका सोल्यूशन बनाना, उनका आंसर की बनाना, और आंसर की बनाने के बाद उनको पूरे सिस्टम्स में अपलोड करना, तुमको क्या लग रहा है ये हो पाएगा या किया होगा इन्होंने? ऐसा लग रहा है तुमको? मतलब मेरे को पर्सनली ये फील होता है कि ऐसा नहीं हुआ होगा। This is what I feel personally, no comments on any any body, मतलब ये मेरा पर्सनल कमेंट है भैया, पर्सनल थॉट है, किसी के ऊपर कोई लांछन नहीं है। तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि यार नौ सौ सवाल एक महीने के अंदर वापस से नया बनाना, मीडियम लेवल का, उसका आंसर बनाना, सोल्यूशन बनाना, आंसर की बनाना नहीं मुमकिन है। तो जब ये नहीं मुमकिन है <clears throat> फिर तुम भी जानते हो, हम भी जानते हैं, अपने दिल से जानो पराये दिल का हाल। तो बेटा जब ये नहीं मुमकिन है तो फिर क्या मुमकिन है? यही मुमकिन है कि हो सकता है वापस से तुमको जनवरी के बाद अप्रैल में भी यही देखने को मिले। अब क्योंकि जाहिर सी बात है जब ये सवाल बना चुके हैं तो इनके हाथ में कुछ ऐसा है नहीं, और दूसरा जब एन टी ए चीख चीख कर बोल ही रहा है कि हमने कोई फेवरिज्म नहीं किया है, हमने कोई बच्चों को सिलेक्शन नहीं किया है, तो भले चार अप्रैल को बहुत ज्यादा बच्चा बोल रहा हो कि हमारा पेपर है, जैसा भी हो जो भी हो, ये नॉर्मलाइजेशन करेंगे, क्योंकि इनको सबसे ज्यादा अपने नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस पे भरोसा है।
तो बेटा अब मुझे जो लग रहा है, मैं अपना थॉट बताता हूं कि मुझे किस लॉजिक से क्या लग रहा है। मेरे को ऐसा लग रहा है पेपर इसी पैटर्न का मेंटेन होगा, अप्रैल अटेम्प्ट आपका इजी आएगा। आप चाहते हैं टफ, लेकिन वो आएगा इजी। और अगर वो इजी आएगा तो आप जो भी मार्क्स सोच के चल रहे थे, और दूसरा कि आप जो भी मार्क्स मॉक टेस्ट में दे रहे थे, देखो असल दिक्कत क्या है पता है? असल दिक्कत यही है कि बच्चा मॉक टेस्ट दे रहा है, अब मॉक टेस्ट दे रहा है, उस बच्चे को एक सौ बीस नंबर आ रहा है, या मान लो सौ नंबर आ रहा है, या मान लेते हैं अस्सी नंबर आ रहा है। अब वो अस्सी नंबर कहां से आ रहा है? वो अस्सी नंबर उस लेवल के टेस्ट पे आ रहा है जो टेस्ट दो हज़ार तेईस तक पे डिजाइन है। मतलब दो हज़ार तेईस तक जैसे सवाल आते थे वैसे डिजाइन है। अब दो हज़ार तेईस दो हज़ार बाईस में ऐसे लेवल के सवाल आते थे जिसमें बच्चा एक सौ साठ नंबर एक सौ अस्सी नंबर पे टॉप मारता था। अगर इस मार्क्स पे टॉप मारता था और आपको अस्सी आ रहा है तो आप बहुत खराब नहीं कर रहे हो। लेकिन अब मैं तुमको बोलूं कि अगर निन्यानवे परसेंटाइल लाना है तो एक सौ साठ नहीं दो सौ तीस लाना होगा, तो भाई तुम्हारे पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो तुम टेंशन में हो, लेकिन मैं तुमको बताना चाहता हूं तुम टेंशन में मत रहो। अगर तुम अपने मॉक टेस्ट में जो कि पुराने पैटर्न पे बने हुए हैं, अगर उसमें तुम जितने भी नंबर ला रहे हो भैया उस पर आराम से चालीस नंबर जोड़ सकते हो। This is what I feel कि भैया चालीस नंबर से ज्यादा उसमें आ जाएगा। और दूसरा, तुमने जो भी टारगेट बनाया है उस पर भी चालीस नंबर ऊपर ले लो, उस पर भी चालीस नंबर ऊपर ले लो। भैया अगर तुम्हारा टारगेट बना हुआ है एक सौ पचास आने चाहिए, क्योंकि मैं ही वो इंसान था जो चीख चीख कर बताया था कि भैया एन I T तुमको एक सौ पचास मार्क्स में मिल जाएगा। अब मैं ही वो इंसान हूं जो बोल रहा हूं एक सौ पचास मार्क्स में जो कंप्यूटर साइंस वाला एन I T मिलेगा, आज के डेट में हो सकता है वो एक सौ अस्सी एक सौ पचहत्तर पे मिले। तो मैं चाहता हूं तुम सारे लोग चालीस नंबर से टारगेट भी बढ़ा लो कि अब तुमको एक सौ पचास मिनिमम नंबर नहीं लाना है, एक सौ नब्बे नंबर मिनिमम लाना है। टॉप करना है तो दो सौ नंबर नहीं लाना है, एक सौ नब्बे नहीं लाना है, टॉप करना है तो दो सौ तीस लाना है। समझ पा रहे हो? तो hence what I feel right now कि आपका जो जनवरी अटेम्प्ट अप्रैल अटेम्प्ट होने वाला है वो मीडियम होना चाहिए। This is what I pray to God कि भैया बच्चों को वापस से मीडियम लेवल का पेपर दे दो, होना चाहिए। लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि शायद ना हो पाए। तो अगर मॉडरेट लेवल हो जाता तो मैं बोलता एक सौ पचहत्तर का टारगेट ले लो, परंतु चूंकि मुझे ऐसा लग नहीं रहा है तो मैं कहूंगा दो सौ चालीस के आसपास का टारगेट उठाना फॉर निन्यानवे परसेंटाइल। ये सारे निन्यानवे परसेंटाइल वाले मैंने लिखे हैं, सारे निन्यानवे परसेंटाइल वाले लिखे हैं। तो अगर मॉडरेट आ जाता तो निन्यानवे परसेंटाइल एक सौ पचहत्तर पे मैं गेस कर रहा हूं। टफ आ जाए तो, तो बल्ले बल्ले यार तुम्हारा लाइफ सॉर्टेड हो जाएगा, एक सौ साठ नंबर पे तुम निकाल दोगे निन्यानवे परसेंटाइल। पर टफ आने के, हाँ ध्यान दीजिएगा, ये पूरे अप्रैल अटेम्प्ट में हर कोई का पेपर आसान होगा ऐसा नहीं है, मेजॉरिटी बच्चे का पेपर आसान हो रहा है, इसीलिए मैं ये बोल रहा हूं। तो हो सकता, अब देखो एक और बात ध्यान रखना, तुम जब एग्जामिनेशन में बैठोगे तो तुमको भी नहीं पता है कि तुम्हारा वाला शिफ्ट टफ वाला पकड़ा है या मीडियम वाला। तो अब तुमको ना, और, और इसके लिए एक ही चीज हो सकती है, तुमको फील करना पड़ेगा। बेटा वहां कोई काम नहीं आएगा, ना हर्ष प्रियम काम आएगा, ना तुम्हारा दोस्त काम आएगा, ना तुम्हारा मास्टर, ना तुम्हारा कोई माता पिता, कुछ नहीं। आपको एग्जाम हॉल में खुद से फील लेना पड़ेगा कि तुम्हारा पेपर इजी आया कि मॉडरेट आया कि डिफिकल्ट आया। अगर डिफिकल्ट आया, अपने आप से दिमाग में बना लेना कि भैया एक सौ साठ नंबर के आसपास निन्यानवे परसेंटाइल जाएगा मेरे पेपर में। अगर तुमको लगता है तुम्हारा पेपर मीडियम लेवल आया है, समझ जाना एक सौ पचहत्तर से अस्सी जाएगा। और अगर तुमको लग रहा है नहीं यार सवाल बहुत आसानी से बन रहे हैं, तो तुम खुद ही समझ जाना कि तुम्हारा पेपर में दो सौ, दो सौ चालीस, दो सौ तीस के आसपास निन्यानवे परसेंटाइल जाएगा। मेरी बात सबको समझ में आई क्या? एक बार चैट बॉक्स में यस चाहिए मेरे को। और यस के बाद मैं एक ही बात पूछना चाहूंगा, ये पूरा इंफॉर्मेशन मैंने तुमको बता दिया, क्या अभी तुम खुश हो, हैप्पी हो, सैड हो, मिक्स्ड फीलिंग्स हैं, या फिर डिप्रेस्ड हो, कैसा है? मतलब I really want to know. मैं जानना चाहता हूं कि यार मैंने इंफॉर्मेशन तो दे दिया, बट मैं मैं जब ये इंफॉर्मेशन बना रहा था तो भी सोच रहा था कि ये इंफॉर्मेशन दूं या ना दूं। कई बार ऐसा होता है ना, मेरे को लग रहा था कि मैं इंफॉर्मेशन तो दे दूंगा तुम्हारी भलाई के लिए, लेकिन शायद तुम खुश ना हो, तुम कुछ मतलब उतना मोटिवेटेड ना हो। तो अभी तुम मोटिवेटेड हो, सैड हो, हैप्पी हो, डिप्रेस्ड हो, कैसा हो? सैड लिख रहा है मेजॉरिटी बच्चा, फीलिंग सैड, डिप्रेस्ड लिख रहा है, मिक्स्ड फीलिंग्स वाले भी हैं, बट हैप्पी तो कोई नहीं दिख रहा है। देखो, बतौर मास्टर मैंने तुमको ये बताया, मैं मैं सोच रहा था, सच बता रहा हूं, ये अंदर से चाहत आ रही थी कि ये वाला इंफॉर्मेशन दबा लेते हैं, नहीं बताते हैं बच्चों को, लेकिन फिर पता नहीं क्यों अंदर से लगा कि यार दबा के क्या ही करूंगा, मैं तुमको अपने प्रोटेक्शन में बचा लूं। मतलब कहते हैं ना, एक एक माँ बाप अपने बच्चे को दुनिया की बुराइयों से बचाना चाहते हैं, पर कहीं उस दुनिया की बुराइयों से बचाने के चक्कर में मैं तुम्हारा डेवलपमेंट तो नहीं रोक रहा हूं। तो मेरे मन में ये फीलिंग आई, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये इंफॉर्मेशन दबा के मैं तुमको विषम परिस्थितियों के लिए प्रिपेयर ही नहीं कर रहा हूं। तो मुझे लगा कि नहीं यार बताना चाहिए, अगर परिस्थिति खराब होने वाली है तो मेरे को तुमको पहले इत्तला करना चाहिए कि यार देख परिस्थिति खराब हो सकती है, तू प्रिपेयर होके रह, ठीक है। और इसीलिए मैं वापस से बोल रहा हूं, देखो बेटा ये सब चीजें मैंने बता दिया तुमको, सब इन ए, ए, बता दिया कि भैया नॉर्मलाइजेशन होगा, टफ होगा, आसान होगा, सब कुछ बता दिया। अब आखिरी में बस तुमको एक ही बात कहूंगा, अपना बेस्ट दो, तुम्हारा मतलब कहते हैं ना अपना हा, आ, आ, अपना हाथ जगन्नाथ, सब कुछ तुम्हारे हाथ में है, तुम अपने से सब कुछ कर सकते हो। और इसीलिए मैंने बोला दो सौ चालीस सवाल लगाओ, तुम सवाल लगाओ, तुम मेहनत पे ध्यान दो, फैसला मतलब जो जो इसका रिजल्ट आएगा ना, let the destiny decided.
तो जो कहते हैं ना, कर्म करते जाओ फल की चिंता मत करो, तो ये आप कर्म कीजिए, आप फल की चिंता मत कीजिए और वो आ जाएगा आपके पास। आप अपने कर्मों को सबसे बढ़िया करो। ये दो सौ चालीस सवाल जो डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, इसको डाउनलोड करके हर हाल में सॉल्व करो और अपने आप को मोटिवेट रखो। देखो तुम्हारे साथ ये बारह लाख जनता एक ही नाव में ट्रैवल कर रही है, बारह से तेरह लाख जनता, जो होगा सबके साथ होगा, ठीक है। चलो, तो that was all. Description box में ये दो सौ चालीस क्वेश्चंस दे रखा हूं मैं, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत फायदा होगा, विश्वास मानिए और अपने मेहनत पे भरोसा कीजिए। जो भी पेपर आएगा, जैसा भी आएगा, हम लोग उसके लिए सामने खड़े रहेंगे, डटे रहेंगे, लड़ेंगे। और इसी के लिए मैं तीस मार्च से, थर्टीएथ मार्च, तीस मार्च से शुरुआत कर रहा हूं आप लोगों का फाइनल रिवीजन का लैब। फाइनल रिवीजन की एक सीरीज शुरू हो रही है। तीस तारीख, इकतीस तारीख, एक तारीख और दो तारीख, चार दिन आपका रिवीजन कराऊंगा। घंटों की क्लासेस चलेंगी। सुबह नौ बजे से, नाइन ए एम से शुरुआत हो जाएगा। आपको फिजिक्स भी पढ़ाया जाएगा, केमिस्ट्री भी पढ़ाया जाएगा, मैथ्स भी पढ़ाया जाएगा और फुल ऑन पूरा रिवीजन करवाऊंगा मैं। इकतीस मार्च, इकतीस मार्च, एक मार्च, एक अप्रैल और दो अप्रैल। आप लोग आइएगा, चैनल पे सारे लोग सब्सक्राइब रहिए और ये अपने दोस्तों को भी बता दीजिए। देखो इन्हीं सबसे फायदा होगा। मैं आपका फायदा पूरा कराने की कोशिश कर रहा हूं, मुझे भी पता है विषम परिस्थितियां हो सकती हैं और इसीलिए जितना हो सकता है आपको ब्रेस फॉर इंपैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलो, तो और, और ये सारे फुल सिलेबस के होंगे, फुल सिलेबस रिवीजन है, फुल सिलेबस रिवीजन, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट सारा होगा, जो भी एग्जामिनेशन में आपका इंपॉर्टेंट आने वाला है, पूरा फुल सिलेबस अपन कराएंगे, ठीक है। हाँ जी, एक बच्चा एक बच्चा कोई सुपर चैट भेजा है, ठीक है, चलो देख लेते हैं, एक एक पढ़ लेते हैं क्या सुपर चैट है। हेलो सर, मेरा डेट ऑफ बर्थ उनतीस का है बट एप्लीकेशन फॉर्म में सत्ताईस हो गया है, तो एग्जाम कैसे दूंगा, प्लीज हेल्प मी। अब बेटा एग्जामिनेशन हॉल में तो कोई नहीं चेक करेगा डेट ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है, तो आप एग्जामिनेशन तो देने जाइए, पर आगे चल के दिक्कत हो सकता है, बट ठीक है आगे शायद सेटल हो जाएगा, तो अभी अभी लोड ना लो बेटा, आगे चल के हो जाएगा, क्लियर। चलो और, और बताओ, और किसका कोई इशू है? बेसिक थ्योरी, हाँ बेसिक थ्योरी कराएंगे, ये जो रिवीजन कराएंगे इसमें हम लोग बेसिक थ्योरी, इसमें थ्योरी भी होगा, इसमें थ्योरी भी होगा और क्वेश्चंस भी होगा, थ्योरी प्लस क्वेश्चंस दोनों होंगे, ठीक है। और बताओ, और कुछ इशू? मैं पटना कब आ रहा हूं? मैं पटना आ रहा हूं इकतीस मार्च को, इकतीस मार्च को पटना रहूंगा। मैं आपको वापस से बता दूं, इकतीस मार्च संडे का दिन है, पटना रहूंगा। किसी भी बच्चे को मिलना है बेझिझक होकर आइए। सुबह ग्यारह बजे से कहाँ रहूंगा? सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर, गांधी मैदान के पास में है ये, ठीक है। तो वहां आ जाइएगा, आप लोगों से मुलाकात करने मैं भी चाहता हूं, दिली इच्छा है, और मुझे ये भी पता है तुम परेशान भी हो, इसलिए और ज्यादा चाहत है मेरी कि मैं तुमसे मिल पाऊं, ठीक है। तो सारे बच्चे आइएगा बिना ग्रेड सोर्स। आने के लिए बस एक काम करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उसमें लिखा होगा book your V L C Patna seat, book your seat in V L C Patna, उस पर क्लिक कीजिएगा, गूगल फॉर्म भर दीजिएगा। आपको जैसे ही गूगल फॉर्म भरेंगे आपके पास एक ईमेल आईडी पे आपके इन्विटेशन आ जाएगा कि you are cordially invited in V L C Patna launch centre. समझ गए? आप लोग जरूर आइए, I will be very happy to talk to you guys. ठीक है, चलो भाई, that was all for this session. I hope you loved and enjoyed it. मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए take care, bye bye, good night.